जो बंदा मेरे बैठा होगा उसके दिमाग की साइकोलॉजी मेरे दिमाग की साइकोलॉजी के साथ में टक्कर जरूर करेगी और वहां पर मेरा रॉन्ग डिसीजन आना का। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कोई ऐसा टॉपिक नहीं बताने वाला हूं। आज मैं बात करूंगा साइकोलॉजी कैसे डेवलप करें, छोटी छोटी जो ट्रिक होती है ना ट्रेड करने के लिए, मैं उनके बारे में बातें करने वाला हूं और किस तरीके से छोटी और बड़ी ट्रिक का फायदा उठाकर आप लॉन्ग टर्म के अंदर ट्रेडिंग के अंदर एंटर कर सकते हो। काफी सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि क्या ट्रेडिंग फुल टाइम करियर बन सकता है। मैं आपको कुछ चीजों का आंसर दे देता हूं शायद जो आपको अभी तक नहीं मिल पाया। क्या आंसर है? आप अगर सुबह सुबह उठकर नौकरी करने जाते हो और आप एक पर्टिकुलर सैलरी पाते हो, देन उस कंडीशन में आप अपने समय के साथ ट्रेड कर रहे हो, समय और पैसे के साथ। क्लियर? इसी तरीके से एक छोटा सा एक बिजनेसमैन भी होगा। मान लीजिए मैं सुबह सुबह बात करूं, हमारे घर के बाहर सब्जी वाला आता है। अगर वो सब्जी वाला सुबह पांच बजे उठ के छोटी मंडी से बड़ी मंडी जाता है और वहां से वो प्रोडक्ट लेकर आता है बीस रुपए किलो और मेरे घर पर आकर वो पच्चीस रुपए किलो बेचता है, तो एक्चुअल में वो बिजनेस कर रहा है, वो ट्रेडिंग कर रहा है। तो जो इंसान ट्रेडिंग को बुरा मानता है कि ट्रेडिंग नहीं करनी चाहिए, ट्रेडिंग तो ऐसी चीज होती है, भाई पूरा पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो ट्रेडिंग पे ही डिपेंडेंट है। आप किसी भी बिजनेस को देख लीजिए, आपको ट्रेडिंग ही देखने के लिए मिलेगी। ये माइक है, किसी ने खरीदा होगा ना, उसने ट्रेड ही तो किया है, जरूरी थोड़ा ना कि उसने प्रोडक्ट क्रिएट किया होगा। तो हर इंसान trader है, पहला पॉइंट। दूसरी बात, शेयर मार्केट में आके जो इंसान ट्रेड करता है उसकी बात की जाए, क्या वो एक लॉन्ग टर्म कैटेगरी में काउंट किया जा सकता है कि बिजनेस की तरह काउंट किया जा सकता है? तो मैं बता देना चाहता हूं, आने वाले टाइम में जो भी जॉब रिपीट वर्क करती हैं, रिपीट वर्क मींस ऐसे लोग जो बार बार सेम काम करते हैं, उनकी नौकरियां जाने वाली है, क्योंकि एआई जो है आने ही वाला है और आ भी चुका है, और आने वाले टाइम में आपको नौकरियां ढूंढना भारी हो जाएगा। आप अगर कह रहे हो हम तो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं मालिक, तो गवर्नमेंट एग्जाम वालों आप पहले समझ जाइए कि आप तो क्लियर कर जाओगे, बट आपके बच्चों के साथ क्या होने वाला है, क्योंकि आपकी साइकोलॉजी होगी मैंने गवर्नमेंट एग्जाम क्लियर किया, क्या तू गवर्नमेंट एग्जाम क्लियर नहीं कर सकता बेटा? तो ये साइकोलॉजी के साथ अगर आप अपने बच्चों के ऊपर ये चीज थोपोगे तब भी प्रॉब्लम क्रिएट होगी। अगर मैं अपनी बात करूं, देखो मैं आपको एक चीज एक्सप्लेन करता हूं। यहां पर बात आती है कि भाई नौकरी करे तो क्या करें और काम करे तो क्या करें। देखो पैसे सबको चाहिए होते हैं। मैं आपको बोलना चाहूंगा कि लड़कों का तो कहीं पे भी चल जाता है। अगर आप पेरेंट्स हो ना, और अगर आपके भी बच्चे हैं और बच्चों में लड़कियां भी हैं स्पेशली, और स्पेशली मैं गर्ल्स को भी बोलना चाहूंगा जो इस पर्टिकुलर चैनल पे देख रही हैं, आप एक बात सोचिए, लड़कों का तो ऐसा है वो कोई भी काम कर सकते हैं, छोटी सी फैक्ट्री में जाके पंद्रह हजार महीना की नौकरी पे भी काम कर सकते हैं, बट गर्ल्स के लिए सौ तरीके के बहाने होते हैं कि आपको ये करना है, आपको ये नहीं करना, आपको ये करना है, आपको ये नहीं करना। पहले से ही, बचपन से ही कई घरों में तो ऐसे रेस्ट्रिक्शन लग जाते हैं कि बेटा तुझको ये करना है, उसके बाद तुमको यहां से निकल लेना है, मीन शादी वादी कर देनी है। तो इसलिए लड़कियों को स्पेशली ट्रेडिंग की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट, ज्यादा फोकस करना चाहिए लड़कों के कंपैरिजन में। लड़कों का कुछ नहीं है भाई, लड़के तो कहीं पे भी नौकरी कर लेते हैं। मैं अपनी बताऊं, सच में कहीं पे भी कर सकते हैं, बट मेन प्रॉब्लम लड़कियों के साथ निकल कर आती है। अगर मैं अपनी बात करूं, लाइक मैं चाहूंगा कि मेरे साथ में जितने भी लाइक कह सकते हो फीमेल लाइक यहाँ पे सब्सक्राइबर हैं, वो स्पेशली ट्रेडिंग को बहुत सीरियसली ले और ट्रेडिंग को जो लोग कहते हैं कि शॉर्ट टर्म बिजनेस है, लाइक यहाँ पे तो नुकसान ज़्यादा होता है, यहाँ पे तो ये चीज़ें होती है, मैं उनको कुछ चीज़ें एक्सप्लेन कर देता हूँ, छोटी सी एक ट्रिक बता देता हूँ। अगर आप यूपीएससी का एग्जाम देखोगे तो वहाँ पे 0.01% मतलब 15 लाख लोग वहाँ पे एप्लीकेशन डालते हैं, 5 लाख बच्चे एग्जाम देने जाते हैं, सिलेक्शन कितनों का होता है? 1000 का। तो अगर आप कैलकुलेशन करें तो मैक्सिमम लोग वहां पर फेल हो रहे हैं, 99.9% लोग फेल हो रहे हैं। और वहीं अगर हम बात करें ट्रेडिंग में सक्सेस रेशियो की, अगर सेबी के अनुसार देखें तो 90%, 89% लोग फेल हो रहे हैं। तो फेल होने के चांसेस वहां ज्यादा है या यहां ज्यादा है, डिफरेंस आप खुद लगा लीजिए। यहां पर 0.01% के लिए इतने लोग कॉम्पिटिशन कर रहे हैं, सबको पता है कि 100 ही सीट है या 1000 ही सीट है। तो क्या ट्रेडिंग में ऐसा है कि ट्रेडिंग के अंदर भी हम इसको इसी कैटेगरी में देखें? मेरे हिसाब से नहीं देखना चाहिए। रही बात अब ट्रिक क्या यूज कर सकते हो, सबसे पहले ट्रिक ये यूज कीजिए कि अगर आपके घर में ट्रेडिंग को अलाउ नहीं किया जाता तो आप सबसे पहले एक डेमो अकाउंट ओपन कर लीजिए जिसके अंदर आप ट्रेड कर करके कर करके प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि ट्रेडिंग में सारी चीजें आ जाती हैं एक्सपीरियंस के ऊपर। अगर आपको एक्सपीरियंस हो जाता है, जैसे कार चलाना होता है, अब आप देखो कार चलाना सबके अलग अलग तरीके का काम होता है। मैं कार चलाने के बराबर ही ट्रेडिंग को मानता हूं। कारण किसके पीछे? क्योंकि हर इंसान की साइकोलॉजी, हर इंसान की सोचने की क्षमता और उस पर्टिकुलर टाइम पर वो इंसान कहां पर बैठा है। क्या आप गली के लुक्कड़ पे खड़े होकर ट्रेड डाल रहे हो या फिर प्रोफेशनल वे पर आपके स्क्रीन के आगे 4 से 5 मॉनिटर लगे हुए हैं, इंडिकेटर्स लगे हुए हैं और आपके आसपास जो लोग हैं वो भी पॉजिटिव माइंडसेट के हैं। कभी भी जब मैं ट्रेड करता हूं तो कभी भी मैं यहां पर कह सकता हूं कि मैं किसी के साथ बैठकर ट्रेड नहीं करता, मैं अकेले बैठकर ट्रेड करता हूं। कारण इसके पीछे, क्योंकि पीछे वाला जो बंदा मेरे बैठा होगा उसके दिमाग की साइकोलॉजी मेरे दिमाग की साइकोलॉजी के साथ में टक्कर जरूर करेगी और वहां पर मेरा रॉन्ग डिसीजन आना काफी ज्यादा बढ़ जाता है। काफी लोग मैंने देखे हैं जो Forex market के अंदर भी बैठकर मैनुअली ट्रेड करते हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इंडियन मार्केट के साथ साथ अगर आप काम करना चाहते हो Forex market में भी, तो मेरे भाई Forex market में अगर कोई इंसान मैनुअली ट्रेड डाल रहा है तो वो 100 में से एक होता है जो सक्सेसफुल काउंट होता है। कारण क्या है, 24 घंटे पांचों दिन आप लैपटॉप की स्क्रीन पर बैठकर नहीं देख सकते कि मुझे ट्रेड डालनी है। इससे आपको पैसा आए तो आए, बट वो डॉक्टर के जेब में जरूर चला जाएगा क्योंकि आपको इतनी ज्यादा बीमारियां लग जाएगी। तो अगर कोई इंसान सोच रहा है कि आने वाले टाइम में ट्रेडिंग एक अच्छा करियर हो सकता है, नहीं हो सकता है, तो बता देना चाहता हूं इससे बेस्ट करियर कुछ भी नहीं निकलने वाला। अब आप ये चीज आप देख लीजिएगा, जैसे एक टाइम के अंदर चला था ना कि सबको इंजीनियरिंग करनी है, सबको डॉक्टर बनना है, सबको सरकारी नौकरी चाहिए, सबको कुछ बना दो, मुझे सरकारी नौकरी में डाल दो। मैं अपनी पूरी जिंदगी 60 साल तक सरकारी नौकरी बन के करके चलने में तैयार हूं। तो अगर कोई ऐसी सोच रखता है तो रख सकता है, बट आने वाले टाइम में एआई आ चुका है और अभी बहुत सारे लोग यहां पर कह सकते हो जिनकी जॉब जाएगी, उनके पास अगर स्किल्स नहीं होगी देन डेफिनेटली वहां पे प्रॉब्लम होगी। अब बात आती है, देखो मैं किस तरीके से समझता हूं trading को, मैंने क्यों trading को ऐसे चूज किया, क्या उसके अंदर छोटी छोटी ट्रिक्स थी जो चीज मैं यूज कर सकता था। देखो पहली चीज मेरे दिमाग में ये आई कि भाई एक बात बताइए, सब लोग कहते हैं पैसे से काम कराओ, पैसे से काम कराओ, तो पैसे से काम कैसे कराया जा सकता है? वो केवल एक शेयर मार्केट है जहां पर मैं क्विकली एंटर करूंगा और क्विकली एग्जिट करूंगा। मैंने अगर कोई प्रोडक्ट खरीदा, मैं छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, एक छोटा सा एक प्रोडक्ट खरीद के अगर मैं उसको बेचना चाहता हूं तो मुझे वहां पर उस खरीदार की वेट करनी पड़ेगी, मालिक इसको खरीद लो। अब वो उस चीज को खरीदना चाहे ना चाहे उसके ऊपर डिपेंड करता है, बट शेयर मार्केट में मुझे तुरंत वहां पे बायर मिल जाता है, तुरंत वहां पे सेलर मिल जाता है और ये मुझे ज्यादा अट्रैक्ट करता है कि बहुत ईजिली मैं अपने प्रोडक्ट को खरीद बेच सकता हूं। ठीक, अगर आपको अमीर बनना है तो आपको कुछ ना कुछ खरीदना और कुछ ना कुछ बेचना पड़ेगा और यही फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है पैसा कमाने का, इसके पीछे कोई भी लाइक डाउट नहीं कर सकता। दूसरी बात आती है, मैंने ये चीज दिमाग में सोची कि अगर लाइक मैं अपनी बात करूं, मेरे फादर का एक्सीडेंट हुआ 2013-14 के अंदर, अभी वो बिल्कुल सही है, बट बात आती है अगर उनकी गवर्नमेंट जॉब ना होती तो उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होती। अगर सोचो उनको प्रॉब्लम ज्यादा बढ़ जाती तो क्या उस कंडीशन में क्या होता। मान लीजिए कोई इंसान है जो 30-35 साल का है और वो कंडीशन उसकी ना तो कोई सरकारी नौकरी है जो कि आज के टाइम में नहीं है, ना तो उसकी कोई सरकारी नौकरी है, ना ही उसके पास कोई फैमिली बैकग्राउंड है बहुत बड़ा कि वो करोड़ों का मालिक है, और अगर उसके साथ ऐसा कुछ हो जाए जिसमें कि उसके साथ प्रॉब्लम आ जाए तो क्या वो ऐसा कौन सा बिजनेस कर सकता है अपने दिमाग के बेस पर? तो आंसर निकल कर आता है खुल्लम खुल्ला trading. ये बात दिमाग में बिठा लीजिए। आप कहेंगे हमारे साथ ऐसे हो जाएगा, भाई मैं अपनी बात कर लेता हूं, चलो किसी और की ना करें। मान लीजिए मैं कुछ काम करता हूं और कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उस कंडीशन में क्या मेरे पास ऐसा कोई इनकम सोर्स है जिसके साथ मैं काम कर सकता हूं? तो आंसर निकल के आता है trading. अब काफी लोग ये भी सोचेंगे कि आप तो नेगेटिविटी वाली बातें कर रहे हो। भाई एक बात ध्यान रखना, हम trader हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों चीजें पहले आइडेंटिफाई करते हैं। काफी लोग कहेंगे कैसी बातें कर रहे हो, बट रियलिटी में यही होता है। आपको ये ट्रिक समझनी होंगी कि रियल लाइफ में कैसे काम करती है। तीसरी बात यहाँ पे निकल के आती है कि मुझे मेरे टाइम वैल्यू मुझे मिल पाता है। अगर मैं मान लीजिए trading करता हूं, अगर मैं स्विंग ट्रेड करता हूं तो आज ट्रेड लूंगा, 6 दिन 7 दिन तक मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, मेरा प्रॉफिट गेन हो गया। प्रॉफिट गेन होने के बाद में उस कंडीशन में मैं अपने प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर सकता हूं। मान लीजिए कोई कहता है मैंने 5000 कमाए और 5 दिन तक मैंने कोई ट्रेड नहीं की, 5000 मैंने कमा लिए एक स्विंग ट्रेड के अंदर, तो भाई आप उसको नेगेटिव क्यों लेते हो? आप बोलो कि मैंने 5 दिन का काम एक हफ्ते में जो था वो हो गया, उसको डिवाइड कर दो, जितने दिन तक मैंने काम किया उस हिसाब से आपका डेली का एवरेज निकल जाता है। तो कोई इंसान सोचे कि मुझे डेली के 1000 रुपए कमाने हैं, कोई इंसान सोचे कि मुझे 10 दिन में एक बार कमाना है, 10,000 कमाना है और 10 दिन का इक्विवेलेंट निकाल देना है, तो ये आपकी सोच बदलने की पावर रखती है। अब इस सोच के साथ में आप मल्टीपल चीजें कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? मान लीजिए मैं अभी टाइम वैल्यू मेरे पास अवेलेबल है, मैं यूट्यूब पे वीडियो बना सकता हूं, मैं अपने क्लाइंट से बातें कर सकता हूं, मैं जिम जा सकता हूं, मैं घूमने जा सकता हूं, मैं जो चाहूं वो कर सकता हूं। कारण क्या है, मेरा पैसा मेरे लिए काम कर रहा है। और स्पेशल बात यह आती है कि मुझे उससे काम कराना आता है कि मुझे उसको कहां भेजना है। ये बिल्कुल इसी तरीके से होता है कि मान लीजिए मैंने अपने किसी इंसान को बोला कि बेटा वहां पे जाओ और वहां पे उसकी पिटाई हो जाती है, सिंपल सी बात है, तो मुझे बस देखकर भेजना है कि कहीं ऐसे पंगे ना हो जाए कि वहां पे मेरे पैसे का नुकसान हो जाए, तो मुझे वो ट्रेड्स पे फोकस करना है। विनिंग रेशियो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है, जो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक निकल के आती है वो है कि आप उन फील्ड में काम करें जहां पर गवर्नमेंट का कम से कम लाइक हिस्सेदारी काउंट हो। दूसरी बात, गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस ईजी हो। थर्ड पॉइंट निकल के आता है कि आप उस जगह पे काम करें जहां पे जीतने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हो। अब अगर मुझे कोई इंसान बोले कि भाई आपको ना मैं एक करोड़ रुपए दूंगा, आपको ना क्या करना है, टेंथ फ्लोर से कूदना है और नीचे फ्लोर है, तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि भाई मैं वहां पे कूदने के बाद उठ ना पाऊं। दूसरी बात आती है कि मुझे कोई कहे कि मैं तुमको वन लाख रुपीस पे करूंगा, तुमको टेंथ फ्लोर से कूदना है बट नीचे तो स्विमिंग पूल है, मैं जिंदा बचने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, आम आदमी की बात करूं, वो पैसे के ज्यादा वैल्यू करता है कि एक करोड़ मिलेंगे, बच गया तो बल्ले बल्ले, नहीं बचा तो कोई बात नहीं, वैसे भी अभी तो मैं वैसे ही जी रहा हूं। यहां पर आपको ध्यान रखना है प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी का। अगर आप कोई भी ट्रेड करते हो, अब जैसे मैं आपको एग्जांपल के दिखाता हूं, देखो अगर बात की जाए एग्जाम्पल के लिए तो यहाँ पे मैं आपको बोलना चाहूंगा, आप में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जो Forex ट्रेडिंग करना प्रेफर कर रहे हैं। अभी की बात करें, मैं Forex trading account आपको शेयर करता हूं। ये अकाउंट जो है, पहली बात तो ये लीगल अकाउंट है, यहाँ से नहीं है, दुबई बेस्ड अकाउंट है, तो इंडिया से इसका कोई लिंक नहीं है, मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ। आप यहाँ पे इसको चेक कीजिए, यहाँ पर चेक करोगे तो अकाउंट्स के अंदर जो काम किया जा रहा है, लाइक बात की जाए अभी तक के टोटल मिलाकर, लाइक यहाँ पे आप देखो, काफी लोग कहेंगे कि भाई कैसे, देखो ये जो बड़ी बड़ी क्वांटिटी होती है ना, ये बड़ी बड़ी क्वांटिटी मैनुअली नहीं ली जा सकती। कोई कहे मैं तो मैनुअली ले लेता हूं, पागल बना रहा है वो आपका, ये मैनुअल ट्रेड्स नहीं होती। 42 लॉट्स, 50 लॉट्स, 20 लॉट्स, 25 लॉट्स, वो भी कौन से बड़े वाले लॉट, not like छोटे छोटे से लॉट की बात की जाए। सो आप इस बात को समझ लीजिएगा कि अगर आपको काम करना है तो किस तरीके से साइकोलॉजी कैसे डेवलप करनी है। अब देखो मैं यहाँ पे बैठा हूं बेसिकली, अभी तो आज तो ऑफ है, बट अगर वहां पे ट्रेड अपॉर्चुनिटी बनेगी, मुझे पता भी नहीं लगेगा, सच बता रहा हूं, मुझे पता भी नहीं लगेगा। एल्गो सिस्टम पे रन है कि भाई देखो ये स्ट्रेटजी है, यहां से ऊपर मूविंग एवरेज के ऊपर जाएगा तो मैं बाय करूंगा, बाय करने के बाद मैं नीचे आएगा तो मैं एग्जिट करूंगा। सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड चीजें करनी है। अब क्या है, आप यहां पे देखो, यहां पर अगर मैं देखूं तो 11 तारीख से, पिछले महीने 11 तारीख से मैंने ये अकाउंट ऑपरेट किया है, ठीक, और ये दुबई बेस्ड है, यहां से इसका कोई लिंक नहीं है क्योंकि इंडिया में Forex ट्रेडिंग को ये लोग लीगल नहीं मानते, ये लोग कहते हैं नौजी पैसा नहीं बन सकता। मैं आपको दिखाता हूं, ये अकाउंट जो है ना, ये सात तारीख, सातवां महीना और 11 तारीख से अकाउंट कंटिन्यू हुआ है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद में बात की जाए तो टोटल जो अकाउंट है अभी देखा जाए तो यहाँ पर ये टोटल हुआ। लास्ट फोर डेज की बात करें तो sixty two hundred dollar, अट्ठारह सौ डॉलर, सोलह सौ डॉलर, पंद्रह सौ डॉलर, और ये ट्रेड्स मैंने नहीं डाली है, मैं पहले ही बोल देता हूँ, ये एल्गो बेस्ड ट्रेड होती हैं। इन ट्रेड्स के अंदर पहले ही बोल देना चाहूंगा, ये मैनुअली नहीं डाली जाती, आप देखोगे कि यूट्यूब पे काफी सारे लोग लाइव आते हैं, भाई वो एक लॉट दो लॉट से करते हैं। आप यहाँ पे देखो 42 लॉट्स, 43 लॉट्स, रीजन फंड के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। फंड बड़ा है तो यहाँ पे लॉट्स भी बड़े हैं, सिंपल। कोई कहे बहुत ज्यादा लॉट्स हैं, फंड भी बड़ा है, इस वजह से ही प्रॉब्लम निकल के आती है। आप यहाँ पे गड़बड़ क्या कर जाते हो, छोटे फंड के साथ में बड़ी क्वांटिटी में एंटर करने की कोशिश कर जाते हो। तो अब काफी लोग कहेंगे कि पैसे नहीं बनते, मैं आपको बोलना चाहूंगा पैसे नहीं बनते तो ये कैसे। यहां पर देखा जाए तो अभी three lakh thirty five thousand dollar का ये अकाउंट था, स्टार्टिंग जो हुई थी three lakh thirty five thousand dollar, ठीक है, डॉलर का हिसाब लगा लेना, 85 के आसपास बैठ रहा है। इस प्रॉफिट के ऊपर जो प्रॉफिट निकल कर आया है वो forty three thousand six hundred dollar है। अब काफी लोग कहेंगे कितने परसेंट हुआ, मैं परसेंटेज भी बेसिक लाता हूँ तो 12% 13% का ही रिटर्न निकल कर आया Forex market के अंदर। अब मुझे हंसी इस बात की देखकर आती है कि इंडियन गवर्नमेंट हो या इंडियन बैंक्स हो, 7% ईयरली पे करते हैं। अगर ऐसे करके काम चलता है तो ये पैसा कौन बनाता है? क्या हम लोगों से झूठ बोला जाता है? मैं बोलना चाहूंगा, मैं तो कुछ भी ट्रेड नहीं करता हूं। दुबई की बात करें, वहां पे ऐसे ऐसे trader है भाई, वो 20 20 25% मंथली तक का रिटर्न निकाल के देते हैं। और ये बात मैं यहाँ पे इसलिए बोल पा रहा हूँ क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ। अगर आप ये चीज सोच रहे हो ना कि भाई बस यही दुनिया है, देन ये दुनिया नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी चीजें अपग्रेड करनी होगी। तो इसी वजह से मैं कहना चाहूंगा, जो लोग कह रहे हैं ना कि Forex trading में ऐसा होता है या फिर trading में तो बिजनेस, trading में हमारा करियर नहीं बन सकता, भाई तुम गलत पंगा ले रहे हो। trading ऐसी चीज होती है, आपके 100 साल की इनकम वो 10 साल में छोड़ो, 1 साल में कमा के दे सकती है, बट हो सकता है आपको उस काम के लिए 10 साल लग जाएं एक्सपीरियंस गेन करने के लिए। अब मैं फिर बोलना चाहूंगा, जितनी भी Forex trades होती हैं वो मैनुअली नहीं होती। अगर आप बड़े अकाउंट्स में जाओगे लाइक 1 CR, 2 CR या 3 CR मेरे भाई, तो वहां पर आपको एल्गो सिस्टम ही फॉलो करना पड़ता है। और यहां पर ऐसा भी गेम होता है, जो लोग कह रहे हैं ना trading के अंदर, देखो सबसे कीमती चीज बताता हूं जो मुझे बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करती है, क्या समझो। मान लीजिए मैं हूं, ठीक है, मैंने बोला भाई देखो मुझे ना कुछ ट्रेड वगैरह करनी नहीं आती, ठीक है, मेरे पास पैसा है, मेरे पास 1 करोड़ 2 करोड़ 3 करोड़ रुपए पैसा है, तो मैं क्या करता हूं? मैंने बोला भाई देखो मैं काम करता हूं यार, 1 करोड़ के ऊपर मुझे 1 लाख 2 लाख महीना मिल जाता है, मैं खुशी खुशी अपनी जिंदगी काटूंगा, मस्त रहूंगा। अब क्या हो सकता है यहां पर? यह हो सकता है इंडियन गवर्नमेंट कहती है बेटा तुम्हारे पास पैसा है, आप कहोगे जी हाँ मालिक है पैसा, क्योंकि आपने तो बैंक में देख लिया मेरे पैन कार्ड से। अब क्या है, अब आप बिजनेस करो, ठीक है, आप बिजनेस करो, जिंदगी भर में मेहनत करो और अब लोगों को नौकरी दो, आप हमारी मदद करो ताकि हम बोल पाए कि इंडिया के अंदर बेरोजगारी कम हुई है। क्लियर। अब बात सेकंड निकल के आती है, यहीं पर अगर मैं दुबई में रहता हूं तो मैं क्या करूंगा, मैं बोलूंगा भाई देखो मेरे पास मेरी एज अभी हो गई 28-30, तो मैं तो मजे मारना चाहता हूं, मैंने पैसे पे काम करवाना है और पैसे से काम करवा के। अब काफी लोग कहेंगे कैसे बोल रहे हो भाई, आपको करके दिखा रहा हूँ, बोल के नहीं दिखा रहा हूँ। और मुझे मजा आता है कि एक सिंपल चीजों पे करो और सिंपल चीजों से काम करते रहो। अब क्या है, मैं क्या कर सकता हूं, मैंने देखा कि भाई ये XYZ एक कंपनी है, या फिर वहां पे क्या होता है, मान लीजिए मैं बता भी चुका हूं पहली बार, काफी बार, मान लीजिए मैं अभी यहाँ पे प्रॉफिटेबल हूँ, ठीक है, काफी लोग कहेंगे कैसे, कैसे, तो इंडिया में मुझे यहाँ पे क्लाइंट की जरूरत नहीं है। अगर मैं यहाँ पे कहता हूँ कि मैंने साल भर में अपने फंड पे 70% या 80% की ग्रोथ की है, तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं अपनी प्रोफाइल लेकर, जैसे कि नौकरी करने जाते हैं ना, फाइल लेकर चलो जी चलो इंटरव्यू देने जाते हैं, ऐसे ही वहां पर क्या होता है, वहां पर बिजनेसमैन होता है, उनको जाके आपको अप्रोच करना होता है, बोलना होता है कि देखो जी मेरा यहाँ पे रिटर्न है और कंटिन्यूस रिटर्न है, यहाँ पर डिसिप्लिन के साथ काम किया जाता है, ये फंड था, ये ग्रो हुआ, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, वो आपके साथ काम करने के लिए रेडी हो जाते हैं। अब कैसे रेडी हो जाते हैं, उसका भी एक सिंपल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है कि वो लोग क्या करेंगे, आपके अकाउंट को कॉपी कर लेते हैं। देखो मैं पहले बोलना चाहूंगा, काफी सारे लोगों के मैसेज थे कि कॉपी ट्रेडिंग भाई इंडिया में लीगल नहीं है, तुम मत करो। अगर आप दुबई से कर रहे हो तो बात अलग है, अगर आपको दुबई जाने का प्लान है तो बात अलग है, बट अगर आप इंडिया से कर रहे हो तो मत करो। मैं तो आपको ये बात बोलना चाहूंगा, और मैं किसी को कॉपी ट्रेड नहीं कराता, ना ही मैं किसी को टिप देता कि आ जाओ भाई कर लो, सिंपल सी बात है। हाँ दुबई से ये चीज होती है तो बात अलग होती है, ठीक, क्योंकि वहां पे वो लो है, वहां पे लीगल है और वहां पर वो अपॉर्चुनिटी की तरह देखा जाता है। आप एक बात बताओ कि मैं हूं, अगर मेरी स्किल्स है, मेरे पास स्किल्स है और मेरी स्किल्स से मेरी फैमिली मेंबर, मेरे दोस्त, मेरे फ्रेंड्स, मान लीजिए मेरा 10 लाख का अकाउंट है, मेरा दोस्त कहता है मेरा 1 लाख का अकाउंट है, भाई तेरे 10 लाख पे मान लीजिए 50,000 बनता है तो मेरे 1 लाख पे 5,000 बनेंगे, मैं तो खुश हूं क्योंकि मेरी स्किल्स का फायदा मेरे दोस्त ने उठाया। बट यहां पर यह चीज इलीगल मानी जाती है, बट वहां की बात करें, वहां पर क्या है, वहां पे इसको लीगल माना जाता है और लीगल है और इसको अपॉर्चुनिटी की तरह देखा जाता है। कैसे, मान लीजिए मैं प्रॉफिटेबल trader हूं और बिजनेसमैन है, उसके पास पैसा बहुत है, उसको नहीं पता कहां लगाना है, तो वो क्या करेगा, वो अपना Forex अकाउंट मेरे अकाउंट के पीछे कॉपी कर देगा और मेरे अकाउंट में अगर 42 लॉट्स में ट्रेड जा रही है, मान लीजिए मेरा 3 करोड़ का अकाउंट है और 42 लॉट्स में ट्रेड जा रही है, तो अगर उसका 30 करोड़ का अकाउंट है तो भाई उसका 420 लॉट में ट्रेड जाएगी और उसी हिसाब से उसका प्रॉफिट भी बनेगा और मुझे पता भी नहीं लगेगा कि उसका प्रॉफिट जो बन रहा है ना, लाइक मेरे तो साइकोलॉजी मेरे वाले अकाउंट के ऊपर है, बैक एंड में सारी चीजें होती हैं। तो ये होता है अगर आप ग्रोथ करने की बात करें। इंडिया में रहकर बात की जाए, इंडिया में लोग इसको क्या कहते हैं, कॉपी ट्रेडिंग कर रहे हैं, अजी ये तो इनलीगल है जी। इनलीगल आपने बनाया है इसको, आप चाहते हो कि हर आदमी नौकरी करे, हर आदमी बस काम करे अपना अपना, उससे कभी ये ना आ पाए वो पैसे से कैसे काम कराएगा, उसको कभी ये बात पता ही ना लग पाए कि पैसे से काम कैसे कराया जाता है। अब ये साइकोलॉजी जो रखता है ना, देखो वो अपना आराम आराम से काम कर सकता है। बट अगर मैं अपनी बात करूं, मैं तो आपको यही बात बोलूंगा, जो इंसान सोच रहा है कि भाई फो, Forex ट्रेडिंग इलीगल है, क्रिप्टो इलीगल है, या फिर कोई इंसान सोच रहा है कि ट्रेडिंग इलीगल है, ट्रेडिंग इलीगल नहीं है। ट्रेडिंग इलीगल होती तो आप भी यहां पर बैठकर वीडियो ना देख पा रहे होते, आप भी ट्रेड ही कर रहे हो एक्चुअल में, समझ रहे हो? तो ये बात समझिएगा। और रही गर्ल्स की, तो स्पेशली मैं गर्ल्स को बोलना चाहूंगा कि अपनी बुद्धि का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है, बुद्धि का इस्तेमाल कीजिए और ट्रेडिंग को फोकस लेकर, लाइक मुझे करना है, ठीक, ये वो चीज है कि आपको बाद में भी प्रॉब्लम ना हो। कैसे, मान लीजिए आपको अपने सपनों का राजकुमार नहीं मिलता तो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होगी। सिंपल सी बात है, आपको पैसे के लिए मोहताज रहना पड़ेगा और उस कंडीशन में आप फंसोगे ही फंसोगे। फैमिली सपोर्ट नहीं करता है, सबको पता है, कहने की बातें होती हैं, ठीक है। उस कंडीशन में अगर आपके पास अपनी स्किल्स है तो मैं तो यही बात बोलना चाहूंगा कि इस तरीके का माइंडसेट रखोगे तो लंबा जाओगे। और अगर ये माइंडसेट रखोगे कि इंडिया में तो ट्रेडिंग के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत है, इंडिया में दिक्कत है भाई, बाहर निकल जाओ, रोक कौन रहा है आपको, आप इस चीज़ को समझ सकते हो। I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी, जो बातें मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहता था। एंड नीचे कमेंट करके बताना कि क्या ट्रेडिंग करना सही है या फिर छोड़ देना चाहिए ट्रेडिंग को, क्या मुझे भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर लेनी चाहिए, सोचने की बात है। बताइए कौन सी एग्जाम की तैयारी करूं, नीचे कमेंट करके जरूर बताना, मैं जानना चाहूंगा। ठीक है दोस्तों, सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। अपनी राय जरूर नीचे दीजिएगा और अगर किसी को इंटरेस्ट है कमोडिटी मार्केट या Forex market में तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने फॉर्म फिल करने के लिए दिया है, आप फॉर्म फिल कर सकते हो, आपको मेरी तरफ से रिप्लाई जरूर दिया जाएगा जो भी आप इंफॉर्मेशन मुझसे जानना चाहते होंगे। ठीक है, सो नीचे जाके फॉर्म फिल कर सकते हैं आप।